नमस्कार, आज हम कख्षा दस गडित में पांच दिसंग लग तीन प्रस्नावली के सवालों को अलकरें। इस प्रस्नावली में हम स्रेनी का योग ज्याद करना सीथें। स्रेनी का योग, सवाल है प्रस्न करमान की एक का पहला, दो, साथ, बारा, दस पदों तक स्रेनी का योग ज्याद करो, समंतर स्रेनी का योग ज्याद करो, यहाँ पर आपको पता है सबसे पहला क्या होता है, प्रथंपल, प्रथंपल होता क्या है, ए, ए बराबर क्या हो गया आपका दो बोटे यह चले हम दूसरा होता है सार्व अंत्र कि और सार्व अंतर डी बरावर क्या होता है दूसरे मैं से पहला घटा देते हैं साथ माननस दो बरावर पांच ठीक है और यदि अपन देखें क्या होता है इसमें एन बरावर यानी पर कितने दस है ठीक है अब हम सूत्र देखें समांतर स्रेणी के एन परों का योग समांतर स्रेणी का योग एन वबल योग में सूत्र क्या होता है एस एन परावर एन वाइटू एन वाइटू ब्रेकेट टुए प्लस एन माइनस वन दी ये आप्टा सूत्र होता है एस एन यानी एस दस परों का निकालना है दस बटा दो दू एक मतलब दू मान है एन मतलब कितना है दस माइनस एक गुणा पांच दी का मान पांच है दस पटा दो यानी पांच है दो एक मतल है दो दो पंज दस ये आप आपका दो दू दुना चार प्लस दस में से गया नौ बंज हो गए आपके पैंतालीस यही आप करेंगे गुणा पांच गुणा यह कितने होगा है उननचास और जब इनका हम गुणा करेंगे तो यह हो जाएंगे 245 यानि दस पदों तक का यूपल है वो 245 होगा ठीक है इस प्रकार यह साही सुत्र लगा करके आप इसके तीन चवाल और जो हैं वह हल कर सकते हैं भी बहुत भी आसानी से ठीक है आपने यह नोट कर लिए अब आईए मैं आपको प्रस्म करमांक 2 के सवाल करके बताता हूं प्रस्म करमांक की के आपने लगिये अब आप बांकी के तीन आप सेम ऐसे के ऐसे हैं हम सेम अब कर रेंगे अब आईए आप मैं बताता हूं प्रस्म करमांक 2 कि पहला नंबर है कि साथ प्लस दस सई एक वाटे दो प्लस चवदा और प्लस दैस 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 शौरासी कि इतना क्या क्या करना है निन दिए गायों को योपल ग्याद करना है क्या क्या करना है योपल ग्याद करना है इस एसी जरेणी यदि आ जाए तो आपको दू फॉर्मूला लगाना पड़ेंगे यह चीज द्यान रखने की बात है ठीक है सबसे पहले हमने अल किया इस रेणी को सही कर लो साथ इसको सही करें तो दस दूनी बी से कीस बटे दो प्लस चोदा प्लस डेस डेस और चोरासी ठीक है अब हमने आगे क्या करना है हमें यहां पर देखते हैं इसमें क्या है यह बराबर कितना हो गया साथ और यह न यान आगरी का जोपद है यह बैट इतना हो गया चोरासी हमें यहां पर एन का मान गया करना पड़ेगा किस चीज का एन का मान गया करना पड़ेगा हम लिखते हैं समांतर स्रेणी का एन वपद समांतर स्रेणी का एन वपद होता है एन बराबर ए प्लस एन माइनस वन दी एन का मान है चोरासी बराबर एक मान है साथ प्लस एन हमारे पास नहीं पता और दी हमारा कितना है हो गया दी का मान हम निकाल लें दी यहीं निकाल लें हम दी बराबर क्या हो जाएगा आपका 21 बटे 2 माइनस 7 बटे 1 तो यह आपका 2 21 माइनस 16 बराबर 7 बटे 2 आपका हो जाएगा तो यह गुणा करने लिए 7 बटे 2 ठीक है अब हम इसे सॉल्फ करेंगे तो आपका यह हो जाएगा 84 बराबर 84 बराबर इसको अपन सॉल्फ कर लें 16 प्लस साथ एंड साथ एंड माइनस साथ और यह दो का जो है वो गुणा इसमें हो जाएगा लेकर गुणा कर दिया तोड़ा सा डारेक्ट साथ अब इसे हम जैसे ही सॉल्फ करते हैं तो यह हो जाएगा 168 बराबर 14 में से साथ गए तो साथ प्लस के बचेंगे जो यहां के क्या हो गए माइनस के हो जाएगे माइनस के साथ बराबर साथ अं एन बराबर 181 बटी साथ बराबर आ जाएगा आपका ठेस हैंनि एन का मान कितना आ गया हमारे पास तेईस आगया है अब हमें क्या निकालना है हमें समांतर्स रहनी का योग क्या आद करना है अब योग का फर्मूला यहां पर देखेंगे क्या निकालना है समांतर्स रहनी का योग समांतर्स रहनी का योग आपका क्या होगा फर्मूला लिखेंगे एस एन बराबर एन वाइट तू एप्लस एन माइनस वंडी टिकर अब वो ऐसे लिख सकते एप्लस एल भी लिख सकते क्योंकर अंतियों पर दिया है है ना तो अंतियों पर जब दिया हो तो हम क्या लिख देते हैं एप्लस एल भी लिख लेते हैं चलिए था एप्लस एल से करा देता हूँ ए प्लस ए एन या आगरी पर ठीक है एस एल क्या निकालना है कराइश तेईस ब्राबर कीत्ना होगा है या तेईस वते दो कित्ना होगा है रापका साथ प्लस चोराशी में यह होगा है वर तेईस वते दो शाट और चोरई पुझा जोड़ेंगे तो 91 और फिर आपका आजाएगा दो हजार दिरांबे बटी दू और ही हमारा उत्तर होगा ठीके आगे के कॉस्चन आप सेम करेंगे इसकी नेक्स डे हम आगे करेंगे धनवाद थेंक यू